Hello friends, welcome to our YouTube channel MS Medico. आज का ये छोटा सा वीडियो है जिसका टाइटल है पार्ट्स ऑफ syringe. Syringe के अलग अलग पार्ट्स के नाम पता करेंगे। उससे पहले अगर अभी आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले स्क्रीन पर आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं। Syringe की स्ट्रक्चर दी गई है और उसके अलग अलग पार्ट्स को मार्क करके बताया हुआ है। बीच का पार्ट देखें तो जो सिलेंडर के आकार का जो बीच का पार्ट है उसको बैरल बोलते हैं, जिसको हम हाथ से पकड़कर पुश करते हैं या लोड करते हैं उसको प्लंगर बोला जाता है। बैरल के ऊपर मार्किंग की गई है जिसको वॉल्यूम मार्किंग्स बोलते हैं। इसके अंदर जो ब्लैक कलर का जो रबर का जो पार्ट है उसको प्लंगर टिप बोलते हैं। जो अंदर का जो पोर्शन है उसको पिस्टन भी बोल सकते हैं। Syringe के आगे का जो पार्ट है टॉप पोर्शन पे जिससे needle अटैच होती है उसको टिप बोलते हैं। ये है syringe के मेन पार्ट्स। अब देखते हैं needle. जो syringe से अटैच होता है उसको हब बोला जाता है। इसके अलावा आगे आप देख सकते हैं शाफ्ट, जो कि स्किन के अंदर पूरा एंटर होता है। इसके आगे जो शार्प पार्ट है सबसे नुकीला आगे का, उसको बोलते हैं बेवेल। इसके अलावा उसके अंदर जो छोटा सा होल होता है उसको ल्यूमेन बोलते हैं। हब हो गया, शाफ्ट, बेवेल, ल्यूमेन। इसके अलावा needle को कवर करने के लिए एक केप होती है जिसको needle कैप बोलते हैं। ये हो गए needle और syringe के पार्ट्स के नाम। स्क्रीन पर आपके सामने दो स्ट्रक्चर हैं, syringe और needle. आप खुद इमेजिन करके देख सकते हैं और मीज़र कर सकते हैं। ओके, ये था आज का छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हमने syringe के पार्ट्स देखे। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें तथा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि हर एक वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.